नमस्कार, मैं अंश माथुर, आप देख रहे हैं CITY NEWS BAREILLY। Bareilly में जैसे ही आपने देखा होगा कि कला की जो धरोहर के रूप में Bareilly को देखा जाता है, ऐसे में ही एक शख्सियत हमारे साथ मौजूद हैं। जानते हैं क्या नाम है उनका, किस तरीके से उनको ये जो कला का जो प्रेम उनमें जागा और किस तरीके से वो अपनी कलाकृतियों को इस तरीके से उकेरती हुई नज़र आ रही हैं। क्या नाम है आपका? सबसे पहले जानना चाहेंगे कि ये जो कला का प्रेम आप में जो जागा, किस तरीके से फिर हुआ और आपको पता चला, फिर आप कैसे ये सफ़र में आगे बढ़ चले?
अ, मेरा नाम वाणी शुक्ला है, मैं Bareilly की ही रहने वाली हूँ। मैं एक मध्यवर्गीय परिवार से ताल्लुक़ रखती हूँ और जो ये कला प्रेम है एक तरह से तो अ, मेरे जो माता-पिता हैं, उनकी प्रेरणा से शायद मैं इतना सब कुछ कर पा रही हूँ। क्योंकि काफ़ी लोग ऐसे होते हैं कि वो बच्चों को प्रेरित करते हैं कि जिसमें आपकी कमाई ज़्यादा हो, आप उस क्षेत्र की ओर आगे बढ़ें। लेकिन मेरे माता-पिता ने हमेशा कहा कि जिस क्षेत्र में तुम्हारी रुचि हो, तुम उस क्षेत्र में आगे बढ़ो, तुम्हारी रुचि होगी तो अ, जो पैसे हैं अ, सब कुछ वो अपने आप ही आ जाएगा।
जी, तो फिर उसके बाद फिर आपने कैसे अभी तक जो पढ़ाई की, शुरुआती जो आपकी शिक्षा रही वो कहाँ की और क्या-क्या शिक्षा अभी तक आप ले चुके हैं और उसके बाद जब ये आप प्रोफेशन में आए?
अ, जो मेरा ग्रेजुएशन है वो Bareilly कॉलेज से हुआ है और जो पोस्ट ग्रेजुएशन है वो साहू राम स्वरूप महिला महाविद्यालय से हुआ है और दोनों ही मैंने अ, कला विषय से ही करे हैं।
ठीक है, तो अब तक बात की जाए तो आप कितनी कलाकृतियाँ उकेर चुके हैं और अ, सम्मानित की बात की जाए, जैसे कि अभी पता चला था बात करने पर कि अ, मुख्यमंत्री, उप मुख्यमंत्री के द्वारा भी आपको सम्मानित किया जा चुका है, तो किस तरीके की आपकी जो है कलाकृतियाँ रहती हैं जिनको आप प्रदर्शित करते हैं?
अ, जो अ, वर्तमान समय में जितनी भी अ, समस्याएँ चल रही हैं या जो टॉपिक्स चलते हैं, तो जो मेरी पेंटिंग्स होती हैं वो उसी पर आधारित होती हैं। जैसे बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ और कन्या भ्रूण हत्या और आगे ही शिक्षा के ऊपर और अभी मैंने कोरोना के ऊपर भी पेंटिंग बनाई थी जो राज्य ललित कला एकेडमी की तरफ से उप मुख्यमंत्री दिनेश शर्मा जी के द्वारा मेरी पेंटिंग पुरस्कृत हुई थी। और इसके अलावा मेरा जो सिलेक्शन है, मेरी पेंटिंग्स का जो सिलेक्शन है वो राज्य स्तरीय और क्या मतलब काफ़ी जगह मतलब सिलेक्ट हुआ है और मेरी पेंटिंग को काफ़ी पुरस्कार वगैरह भी मिल चुके हैं। और बात की जाए कि अब तक मैंने कितनी पेंटिंग्स बनाई हैं तो लगभग पाँच सौ से ज़्यादा मैंने पेंटिंग्स बनाई है। इसके अलावा मैंने काफ़ी जो हमारे महापुरुष हैं उनकी भी मैंने पोर्ट्रेट्स बनाई हैं। जैसे अटल बिहारी वाजपेयी, इनकी मैंने मतलब पोर्ट्रेट बनाया था तो उसको भी प्रथम पुरस्कार मिला था। इसके अलावा लौह पुरुष वल्लभ भाई पटेल और जो ये सामने है मतलब संजीव अग्रवाल जी, इनके मैंने मतलब पोर्ट्रेट बनाए हैं।
तो आपको कैसा लगा, जैसे कि महापुरुषों की आपने बात की कि अटल जी की आपने बनाई और आपने लौह पुरुष सरदार वल्लभ भाई पटेल की बनाई और उसके बाद फिर आप संजीव जी जो कि कैंट विधायक हैं भाजपा से और काफ़ी लोकप्रिय हैं, तो क्या लगा आप में, आपको इनमें कि जो सोचा कि उसको एक, एक तस्वीर के रूप में उकेरा जाए?
अगर अटल बिहारी वाजपेयी जी की बात की जाए तो उसके बारे में मुझे लगता है कि सबको ही पता है, उनके जो विचार हैं उनसे सभी प्रेरित होते हैं। तो इसी के आधार पर मैंने उनकी पेंटिंग बनाई थी। और जैसे लौह पुरुष जिनको जैसे एक तरह से देखा जाए तो उन्हें वास्तविक रूप से भारत का निर्माता माना जाता है, तो उसी से प्रेरित होकर मैंने पेंटिंग बनाई थी। और संजीव जी की पेंटिंग जैसे अभी उनका जन्मदिन था तो इसलिए मैंने उनको मतलब एक तोहफ़े के रूप में फिर उनकी मैंने पेंटिंग बनाई थी।
जी। तो फिर आगे अभी आप किस तरीके की और पेंटिंग के अलावा, जैसे अभी आपने दिखाया था रंगोली भी आप बना लेते हैं, थ्री डी पेंटिंग्स मेन आपकी रहती हैं जो आपका स्पेशलाइजेशन है। इसी के साथ बात की करें, कुछ लोग स्केच बनवाने के बड़ा शौकीन होते हैं, तो क्या कुछ आपके पास ऐसा भी है कि लोग आपसे स्केच बनवा पाएँ? कुछ आपने प्लेटफॉर्म तैयार किया है क्या?
अ, मेरा खुद का स्टूडियो है जहाँ पे मैं क्या कहते हैं ऑर्डर पे पेंटिंग बनाती हूँ। जैसे कि अगर आप चाहें तो जैसे हम किसी को गिफ्ट देते हैं, हम चाहते हैं कि हम ऐसा गिफ्ट दें जो उसको लाइफ टाइम तक याद रहे, दिल के करीब हो, तो मैं कहते हैं ऑर्डर पे भी पेंटिंग्स, रंगोली, पोर्ट्रेट्स और यहाँ तक कि जैसे अ, मैं मेहंदी वगैरह भी लगाती हूँ और three D painting, speed painting, तो ये सब मैं करती हूँ।
अच्छा, तो उसमें अगर बात की जाए तो जैसे कि देखा जाता है काफ़ी लोग अपना जो वेडिंग्स होता है, वेडिंग्स प्लान करते हैं, प्री वेडिंग्स का काफ़ी चल रहा है। तो अभी आप एक जो है वेडिंग का दिखा रहे थे, वहाँ पर आपने रंगोली बनाई है, कितना समय लगता है, क्या तरीके होते हैं, किस तरीके से आप उनमें जो है कंप्लीट कर पाते हैं?
अ, जो हमारा पोर्ट्रेट रंगोली होती है उस पे जो टाइम डिपेंड करता है वो ये होता है कि आप सिंगल पोर्ट्रेट बनवा रहे हो या डबल। तो जैसे मैंने अभी रिसेंटली ही कपल पोर्ट्रेट बनाया था तो उसमें मुझे लगभग आठ से दस घंटे लगे थे उसे कंप्लीट करने में। पूरी रात बैठ के मैंने उसे कंप्लीट किया था।
जी, तो काफ़ी मेहनत का काम है जैसे कि, तो क्या लगता है कभी-कभी आपको, जैसे होता है कि कंटिन्यूअसली एक ही काम आपको बार-बार किया जा रहा है, क्या आगे आपकी एक है इच्छा कि आप उस पायदान तक पहुंचना चाह रहे हैं?
अ, वैसे अगर ये कहा जाए कि भविष्य की बात की जाए तो मैं अ, कहते हैं आर्ट प्रोफेसर बनना चाहती हूँ, लेकिन इसके साथ ही साथ मैं एज़ अ आर्टिस्ट भी वर्क कर अ, कर रही हूँ, जिसमें मेरी मतलब ये है कि एक तरह से अर्निंग भी होती है और साथ में ही आपको लोगों के बीच आपकी पहचान बनती है। तो मेरा यही कहना है कि आपकी अगर रुचि है मतलब पेंटिंग में, सिंगिंग में, तो ये है कि अगर आप जॉब करना चाह रहे हैं तो जॉब भी करिए, लेकिन इसके साथ साथ जो आपका इंटरेस्ट है उसको भी साथ में लेके हम चल सकते हैं।
अच्छा, एक चीज़ और मैं जानना चाहूँगा, जैसे कि आपने कहा कि आपका जो शौक़ है आप उसको ज़िंदा रखिए और अपने जो कर्तव्य हैं यानी कि ड्यूटी है, जॉब है, आप उसका भी निर्वहन कर सकते हैं। बहुत अच्छी बात आपने कही। तो इस तरीके से अगर कोई इसी विधा का आपके साथ जुड़ना चाहे, आपके साथ ट्रेंड होना चाहे, तो क्या ऐसा भी कुछ ऑप्शन है आपके?
अ, जी, मतलब ये है कि मैंने अपना जैसे कि पहले बता चुकी मैंने अपना स्टूडियो खोल रखा है, तो वहाँ पे अ, क्या कहते हैं मैं पेंटिंग्स बनाती हूँ ऑर्डर्स पे प्लस ये है कि जो सीखना चाहे तो वो सीख भी सकता है। हर तरह की पेंटिंग, रंगोली, मेहंदी जिसमें भी आपका शौक हो, आप अपने शौक को अर्निंग का ज़रिया बना सकते हैं।
एड्रेस क्या रहेगा आपके, अगर स्टूडियो पे कोई आपसे संपर्क करना चाहे, कहाँ एड्रेस रहेगा और किस तरीके से उसको मतलब एक पैरामीटर पे खड़ा उतरना पड़ेगा? क्या आर्ट का स्टूडेंट हो या कोई भी आ सकता है?
हाँ, जो मेरा एड्रेस है वो अ, त्रिविनाथ मंदिर में house number five BDA colony यहीं पे मतलब मेरा स्टूडियो खुला हुआ है। और अ, रही बात की जो है मेरा पैरामीटर क्या क्या रहता है सीखने का, तो मेन ये होता है कि आपके अंदर लगन होनी चाहिए सीखने की, क्योंकि सीखता वही है कि जिसके अंदर वो चाहता है कि वो अपनी कला में निखार कर सके, कुछ और जितना आता है उससे भी एडवांस सीख सके। तो मतलब ऐसा कुछ नहीं है कि अगर आपको आर्ट आती है आप तभी आएँ, तो अगर आपको नहीं भी आती, आपको शौक़ है कि हाँ मुझे करना है अ, ये है कि शौकिया तौर पे या अर्निंग करने के तौर पे आप जैसा चाहे आप आ सकते हो, ज्वाइन कर सकते हो। और इसी के अलावा अगर आप मतलब किसी को गिफ्ट देना चाहते हो पेंटिंग या फिर रंगोली सरप्राइज़ देना चाहते हो, तो वो भी मतलब आप आके मुझसे कांटेक्ट कर सकते हैं।
धन्यवाद। तो यह हमारे साथ मौजूद थी वाणी शुक्ला जी, जो कि Bareilly की जो एक कह सकते हैं कि उपलब्धि के तौर पर उभर के सामने आ रही हैं, क्योंकि स्केच आर्टिस्ट के लिए जिस तरीके से देखा जाता है कि सुना जाता है बाहर से लोग बुलाए जाते हैं, लेकिन अब Bareilly में भी ये बालिका हैं Bareilly की, और उसके बाद इन्होंने बेहतर स्केच बनाना शुरू कर दिए हैं और अपनी कला से ये कलाकृतियाँ उकेरती हुई नज़र आ रही हैं। तो वास्तव में Bareilly जिस तरीके से सुरमे की नगरी और जरी नगरी के रूप में देखा जाता है, तो अब कलाकृतियों की नगरी के रूप में भी अपनी अलग पहचान बनाता हुआ नजर आ रहा है। आप देख रहे हैं CITY NEWS BAREILLY live, camera person Abhishek के साथ मैं अंश माथुर। नमस्कार।